बच्चों, आपका स्वागत है हिंदी भाषा भाषी छात्रों के लिए विज्ञान क्लास फाइव का चौथा चैप्टर। क्या नाम है इसका? खाएँ आम बारहों महीने। क्या ये संभव है? क्या ये संभव है कि सालों भर हम आम खा सकते हैं? क्या आपके मुंह में एक मिठास सा एहसास नहीं आ रहा है क्या? क्या महसूस किया? आम का नाम सुनते ही, फलों के राजा का संबोधन सुनते ही मुंह में एक मिठास सा भर जाता है, एहसास होता है। आज हम सालों भर आम खा सकते हैं। सवाल है कि उसका रख रखाव कैसे किया जाए, कैसे सुलभ होगा बारह महीने। एक बात तो हमेशा याद रखो, अगर आपको स्वस्थ और फिट रहना है तो मौसमी फल जरूर खाया करो, हर एक मौसम में। अरे ये भारत जो देश है, ये तो विभिन्नताओं का देश है। ढेर सारी सब्जियां, ढेर सारे फल हर मौसम में उगाए जाते हैं और जो पोषक तत्वों से भरपूर होता है। आप उसका सेवन करिए, फिर देखिए आप शारीरिक शारीरिक दृष्टि से भी स्वस्थ रहेंगे और रोगों से भी दूर रहेंगे, क्योंकि रोग से दूर रहने का सबसे बेटर न्यूट्रिएंट्स कौन है, पोषक तत्व कौन है? वो है विटामिन। वो रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है, इम्यूनिटी प्रदान करता है। तो आइए सबसे पहले हम बात करें कि ये साल भर आम, आम क्या है सर? ये फलों का राजा है। आम हमारा फलों का राजा है। जितने भी सारे फल देख रहे हो ना, उसमें आम की खासियत ही, जगह ही अलग है, सबसे हटके। अब सवाल है कि ये आम का नाम आया कहां से, किसने दिया? ये तमिल शब्द की उपज है। और ये तमिल शब्द क्या था? मंगके। मंगके से क्या बन गया? मैंगो। उसका अपभ्रंश रूप है, मंगके से <laughs> मैंगो बना। और ये पोषक तत्वों से भरपूर है। अरे भाई, जब आप ढेर सारा पोषक तत्व को इंटेक कर रहे हो, अपने शरीर के अंदर कर रहे हो, <laughs> तो आपके शरीर का सुरक्षा तंत्र तो मजबूत होना ही है।
विटामिन की मात्रा फल के किस्म और परिपक्वता के आधार पर निर्भर होती है। आप देखोगे बाजार में जब आम की खरीदारी करने जाओ तो अलग-अलग किस्म के आमों का अलग-अलग दाम, उनका स्वाद अलग-अलग। और कभी जानने का प्रयास किया वो उसके पोषक तत्व भी किसी में ज्यादा और किसी में कम है, और इसी के आधार पर उनका दाम तय होता है। तो उसमें पाए जाने वाले <laughs> विटामिन की मात्रा के आधार पर, अरे भाई जब आम हरा होता है, कच्चा आम, तो आप तो जानते हो ना साइट्रस फूड में कौन सा विटामिन पाया जाता है, विटामिन सी। और वही आम जब <coughs> पक जाता है तो उसमें कौन सा विटामिन पाया जाएगा, विटामिन ए। तो आपने देखा आम जब हरा हो तो विटामिन सी से भरपूर होता है और इसके पकने पर विटामिन ए की मात्रा बढ़ जाती है। और आप तो जानते हो <coughs> कि विटामिन ए और विटामिन सी हमारे शरीर के लिए कितना जरूरी है। अरे सी तो रोग से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है भाई, और ए हमारी आंख की दृष्टि के लिए, रतौंधी के लिए, है ना, आंखों के हेल्दी आईज के लिए विटामिन ए तो बहुत ही जरूरी है। और दुनिया में <laughs> सबसे बड़ा उत्पादक देश अगर आम का है तो वो भारत है। अरे भाई सबसे पहले तो सब कंज्यूम करोगे ना, सबसे पहले तो कंजम्पशन करोगे। और आज हम क्या हैं, एक्सपोर्ट करने की स्थिति में हैं। इससे ढेर सारा फॉरेन करेंसी भी हम कमाते हैं। जो बेस्ट क्वालिटीज के आम है, पूरी दुनिया उसकी फैन है, हम उसको एक्सपोर्ट करने का काम करते हैं। तो आइए हम पहचानने का काम करेंगे कि हमारे भारत देश में कौन-कौन से किस्म के आम उपलब्ध हैं और किस संबंधित क्षेत्रों से वो बिलोंग करते हैं, ये तो जानना चाहिए ना आपको। ये देखते हो कितना सुंदर चित्र है ये। यहाँ पर मैंने दो ही आम की किस्में ली है। ये किस्म देख रहे हो, सफेदा मालदा किस्म का, उजला मालदा, सफेद मालदा, बहुत ही स्वादिष्ट, पोषक तत्वों से भरपूर। और ये कितना खूबसूरत आम है, देखो इसको, पूरा सिंदूरी ऐसा लग रहा है। इसका नाम ही पड़ गया सिंदूरी आम।
अब आइए हम आम की किस्मों को देखने का काम करते हैं। ये भारत में है स्टेट वाइज, फिर हम विस्तार में आएंगे, लेकिन जो सबसे प्रमुख आम है हर राज्य का वो मैं बताना चाहूंगा। वैसे हम ढेर सारे किस्म का पता लगाने का काम करेंगे, लेकिन इस चैप्टर में हम जो उस राज्य से संबंधित जो विशेष किस्म के आम है हम उसकी जानकारी प्राप्त करेंगे। नाम सुना होगा आम का, अल्फांसो। और भैया अल्फांसो आम कहाँ का है भाई? तो ये महाराष्ट्र का है। अल्फांसो आम कहाँ का है? <coughs> महाराष्ट्र का है। तोतापुरी ये कर्नाटका का है। बंगापल्ली आंध्र प्रदेश। दशहरी नाम तो सुना होगा ना, एकदम मिठास से भरपूर दशहरी आम खा लो और उसके मीठापन पे सवाल हो जाए, असंभव। इतना मीठा आम होता है ये दशहरी। कहाँ का है भाई? उत्तर प्रदेश का। हिमसागर का नाम सुना है? हिमसागर ये वेस्ट बंगाल की वैरायटी है। केसर गुजरात का। और ये लंगड़ा आम, लंगड़ा आम उत्तर प्रदेश। अंबिका उत्तर प्रदेश। मालगोवा कर्नाटका। बलराज गुजरात। स्वर्ण रेखा आंध्र प्रदेश, उड़ीसा। और चौसा, चौसा किस्म का आम हिमाचल प्रदेश। तो ये बेस्ट क्वालिटीज है आम की। अपने देश में जो सबसे अच्छे किस्म की आम है, आप देखो इसका नाम। अब पूरे देश में कैसा वितरण है देखो ना ध्यान से। मैंने तो एक एक आम का बेस्ट क्वालिटी बताया था, ये तो पूरा सबका लिस्ट ही है, सूची ही है। चले ना पहले bihar से शुरू करते हैं भाई। bihar में कौन कौन सा है? बॉम्बे ग्रीन, चौसा, दशहरी, फाजिल, गुलाब खास, किशन भोग, हिमसागर, जरदालू, लंगड़ा। ये bihar के आम की वैरायटी है। वेस्ट बंगाल फजली, गुलाब खास, हिमसागर और किशन भोग, लंगड़ा, बॉम्बे ग्रीन, ये वेस्ट बंगाल का। मध्य प्रदेश अल्फांसो, बॉम्बे ग्रीन, दशहरी, फाजिल, लंगड़ा, नीलम, ये मध्य प्रदेश का किस्म है आम का। आंध्र प्रदेश क्या है सर? बंगाल पल्ली, स्वर्ण रेखा, नीलम, टोटापुरी, ये आंध्र प्रदेश। तमिलनाडु अल्फांसो, टोटापुरी, बंगालपल्ली, नीलम। कर्नाटका का अल्फांसो, टोटापुरी, बंगालपल्ली, पैरी, नीलम और मलगोआ। महाराष्ट्र अल्फांसो, केसर और पैरी। गुजरात केसर, अल्फांसो, राजापुरी, जमादार, टोटापुरी, नीलम, दशहरी, लंगड़ा, ये गुजरात के आम का किस्म है। राजस्थान बॉम्बे ग्रीन, चौसा, दशहरी, लंगड़ा। हरियाणा चौसा, दशहरी, लंगड़ा, फाजिल। पंजाब चौसा, दशहरी, मालदा। और हिमाचल प्रदेश का है चौसा, दशहरी, लंगड़ा। उत्तर प्रदेश में आ जाओ तो बॉम्बे ग्रीन, चौसा, दशहरी, लंगड़ा। अब ये देख रहे हो, ये सारे आम के किस्म का आपको सूची पूरे देश भर का सौंपा गया है। देख लीजिए आप, लगभग सारे राज्य जहां आम के ढेर सारा उत्पादन होता है उनकी लगभग सारी किस्में आपके सामने। यहां भी देख लीजिए आप, बेस्ट क्वालिटी को किस रूप से दिखाया गया है। कर्नाटका का, उत्तर प्रदेश का, आंध्र प्रदेश का, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात, bihar, ये देख रहे हो वेस्ट बंगाल, ये ढेर सारे आम की वैरायटी है। और जब ये खट्टे हैं तो विटामिन सी से भरपूर है, और पक गए तो विटामिन ए से भरपूर है, कार्बोहाइड्रेट से भरपूर है। हमें आम का सेवन तो करना ही है। अब फल का राजा का स्वाद नहीं चखा जाए, ये तो आश्चर्यजनक बात होगी ना। आज सालों भर आम उपलब्ध है, इसकी विशद चर्चा हम करेंगे, अगले पार्ट में करेंगे। और ऐसे सोचो ना कि तुमको <laughs> एट ए टाइम आम का टेस्ट चाहिए, तो बाजार में तो उपलब्ध है ना पैक फूड के रूप में, मैंगो जूस के रूप में उपलब्ध है कि नहीं? आम का टेस्ट लो ना, मना कौन किया। और कोल्ड स्टोरेज में भी हम लगभग ढेर सारे समय तक हम इन आमों को सुरक्षित रख सकते हैं, बाद में मार्केट में सप्लाई होता है।
आइए बच्चों, अब हम <laughs> देखने का काम करेंगे। एक बात मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूं। सपोज करिए आपके पास आम के पेड़ हैं, तो आम तो एक ही बार पक जाएंगे ना, वो समय तो नहीं लेगा। दो तीन दिन के अंतराल में आपके सारे आम पक जाएंगे, तो आप क्या करेंगे? कुछ आम को आप सेल कर दोगे, कुछ आम को आप अपने <coughs> संबंधियों में वितरण कर दोगे, कुछ खाने का काम करोगे। अगर उसके बाद भी आपके पास ढेर सारा आम बचा हुआ तो क्या करोगे आप? अरे भाई, आम के जूस को निकाल के लोग उसको पापड़ के रूप में धूप में सुखाने का काम करते हैं। उसमें कुछ प्रिजर्वेटिव मिक्स करके, परिरक्षक मिक्स करके मिलाकर उसे लंबे समय तक सुरक्षित रखने का काम करते हैं। आज भी जाओ ना गांव देहात वगैरह में, वहां देखो, वहां आम को बर्बाद होने नहीं देते, उसके रसों का प्रयोग करते हैं, ढेर सारे वेराइटीज को बनाकर और लंबे समय तक सुरक्षित रखने का काम करते हैं। आइए पहले हम लोग देखते हैं कि अगर कोई आम का वैरायटी खराब हो रहा है, सपोज करिए, कभी आपने जानने का प्रयास किया वजह क्या है? वजह है फंगस लगना, बैक्टीरियल इंफेक्शन, इंसेक्ट्स का आक्रमण। तो ये सारे कंडीशंस पे आम का जो क्वालिटी है वो डिग्रेड हो रहा है, ज्यादा पक गया, उसकी क्वालिटी डिग्रेड हो जाती है। तो आइए प्रश्नों के द्वारा हम कुछ शंकाओं का समाधान करने का प्रयास करेंगे। पहला क्वेश्चन है, खाना किसके द्वारा खराब होता है? कवक के द्वारा, जानवर के द्वारा, तितलियों के द्वारा, वायु कण के द्वारा। देखिए भाई, भोजन को खराब करने में किसका हाथ है? बैक्टीरिया और फंजाई का। यही नहीं के कारण हमारा खाना खराब होता है मुख्य रूप से। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा कवक। नहीं, हमारा आंसर क्या होगा? कवक। क्योंकि कवक और बैक्टीरिया को जो कार्बनिक पदार्थ है उसको सरल तत्वों में बदल करके मिट्टी में मिक्स करना, यही तो काम है।
तो भाई हमें अगर इनसे बचाना होगा, अगर भोज्य पदार्थ, पदार्थों को लंबे समय तक सुरक्षित रखना है। दूसरा, हम कैसे पता लगाएंगे कि सब्जियां खराब हो गई है? क्या गंध से, स्पर्श से, छू के, छू के क्या पता लगाओगे भाई? रंग से, उसके कलर से, या उन्हें गर्म करके? नहीं भाई, उसके स्मेल से, क्योंकि सब्जियां जैसे ही खराब होगी वो बदबू देना शुरू करती है, तो हम उसके गंध से हम पता लगाते हैं कि ये सब्जियां खराब हो चुकी हैं या अच्छे अवस्था में है। खराब दूध का क्या होगा? कभी देखा है आपने? दूध अगर खराब हो जाता है तो वो कैसा दिखता है? फटा हुआ दही की तरह। जो दही नहीं जमा है, फट गया है, ठीक उसी तरह दिखता है। या कभी देखे हो बच्चा दूध पीता है, छोटा बच्चा, और वो अगर वॉमिट कर देता है दूध को, तो दूध कैसा दिखता है? लगता है कि दही जमने की प्रक्रिया में। ठीक उसी तरह दही की तरह दिखेगा खराब दूध। और दूध तो बहुत जल्दी खराब होता है। विभिन्न खाद्य पदार्थों का संदूषण निर्भर करता है। अरे भाई, कोई भी खाद्य पदार्थ, अभी देखो ना ठंडा का मौसम है तो खाद्य पदार्थ लंबे समय तक प्रिजर्व रहता है बाय नेचर, जल्दी खराब नहीं होता। लेकिन गर्मी के दिनों में अगर सब्जी बना के रख दो, चावल बना के रख दो, तो देखो दिन भर में ही खराब हो जाएगा। क्यों भाई? क्योंकि उसको क्या मिल रहा है? टेम्परेचर मिल रहा है, तापमान मिल रहा है। और दूसरा, वातावरण में तो ढेर सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स तो हैं ही, बैक्टीरिया, फंजाई, कवक, ये तो फैले हुए हैं, उसके स्पोर्स तो फैले हुए हैं, उनको तो सिर्फ मौका चाहिए। तो याद रखिए, मौसम और शर्तें, शर्तें मतलब कंडीशंस, ये कंडीशंस भी डिपेंडेंट करते हैं कि कौन सा सीजन है और कंडीशंस क्या है। इसलिए हमारा आंसर क्या होगा? मौसम और शर्तें। अगला क्वेश्चन है, बाजार में मिलने वाले जूस कई महीनों तक खराब नहीं होते अगर उसको ओपन नहीं करते हो तो। क्यों? जूस की मैं बात कर रहा था ना कि आम का अगर स्वाद लेना है मैंगो जूस का, तो वो सालों भर उपलब्ध है मार्केट में। क्यों ना माजा ले, और सारा वैरायटी है भाई मैंगो जूस का। ये कैसे संभव है? <laughs> ये संभव है क्योंकि इनमें क्या मिलाया जाता है? इनमें परिरक्षक मिलाए जाते हैं, प्रिजर्वेटिव्स मिलाए जाते हैं। क्या बोलते हैं उसको? प्रिजर्वेटिव्स।
ताकि इन्हें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के ग्रो करने से रोका जाए। ये प्रिजर्वेटिव का फंक्शन क्या है सर? इसका फंक्शन है कि स्पोर्स जो है वातावरण में बैक्टीरिया और फंगस के, उसको वृद्धि करने से रोकना, ताकि भोजन को लंबे समय तक सुरक्षित रखा जाए। तो बच्चों, अगले पार्ट में हम लोग विस्तार से जानने का काम करेंगे कि कैसे भोजन को हम लोग लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं, वो कौन सा विधि है, वो कौन सा तरीका है। और अगर हमारे सामने हमारे देश में एक ही सीजन में आम की जब बहुतायत हो जाती है तो भाई उसका ढेर सारा वैरायटी बनाकर हम सुरक्षित रख सकते हैं और उसे भोज्य पदार्थ के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। आज तो बड़ी-बड़ी कंपनियां स्थापित हो गई हैं जो इन फलों का इस्तेमाल करके जूस बना के और प्रिजर्वेटिव्स परिरक्षक को मिक्स करके लंबे समय तक सुरक्षित रखती है ताकि लोगों के लिए सालों भर उपलब्ध रहे। तो बच्चों, आप पता लगाओ कि आपके परिवेश में अगर आम का कोई वैरायटी ज्यादा होता है तो आप क्या करते हो? आप मम्मी से, अपनी दादी से जानने का प्रयास करो कि उसको सुरक्षित रखने का क्या तरीका है, कैसे सुरक्षित रखते हैं, कौन सा पदार्थ में चेंज करते हैं उसको, कौन सी वैरायटी बनाते हैं जो बाद में भी हमें आम का स्वाद का एहसास दिलाता रहता है। तो फिर आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में। Thank you.